डियर फ्रेंड्स, जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है Thumbnail, अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो में आपको मैं यही Thumbnail बनाना सिखा रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप, राइट। तो बने रहिए एंड तक इस लेसन में और सीखिए कि इस तरीके का अट्रैक्टिव Thumbnail किस तरीके से बनाया जाता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जाते हैं अपने कैनवा में और एक Thumbnail यहाँ ऊपर बना हुआ है, बट क्या है कहानी ये है कि बना हुआ तो है बट हम दूसरा बनाएंगे डिट्टो। ओके, कैसे बनाएंगे देखते हैं। तो सबसे पहले इसको भी हटा देते हैं। सबसे पहले हमें बैकग्राउंड में चाहिए एक ग्रेडियंट कलर। ऊपर देख रहे हैं आप इधर ग्रेडियंट कलर। ग्रेडियंट कलर क्या होता है, जिसमें दो कलर मिक्स होते हैं, एक इधर से एक इधर से, एक ऊपर से एक नीचे से, उसको बोलते हैं ग्रेडियंट कलर। तो यहाँ पर जब क्लिक करते हैं हम खाली एरिया में, तो on this colour you go and here you have options of default colours and gradients. So Canva क्या है ना, दिन ब दिन स्मार्ट होता जा रहा है और अच्छे फीचर्स देता जा रहा है। तो यहाँ पर आपको ग्रेडियंट जो है बना हुआ मिल जाता है and you can choose any gradient. You can choose this, you can choose this, you can choose this, whatever you want to choose you can choose. So I love this gradient और whatever you want to choose. So I have chosen this gradient. Now इस ग्रेडियंट के ऊपर क्या है, एक कहानी मैंने और लगाई है <clears throat> जिससे कि जो ऊपर का जो टेक्स्ट है वो निखर के आए। उसके लिए क्या किया मैंने, एक बॉक्स लगाया है। तो जब हम आर प्रेस करते हैं आर, तो एक बॉक्स यहाँ पे आ जाता है। तो एक बॉक्स मैंने ये लगाया है और उस बॉक्स को मैंने पूरा यहाँ इसके ऊपर स्प्रेड कर दिया है और इसको थोड़ा सा ऐसे लाइन दे दिया है। इससे थोड़ा सा क्या होता है कि ये वो नहीं बनता है, बैकग्राउंड नहीं बन पाता है। अगर ये पूरा सेट हो जाए तो कई बार बैकग्राउंड बन जाता है। अब इसको हम एक ब्लैक कलर ले लेते हैं, कोई भी कलर ले सकते हो, मैं ब्लैक ले रहा हूँ, राइट। ब्लैक लेने के बाद हम जाते हैं ट्रांसपेरेंसी में, इसको सिलेक्ट हुआ होना चाहिए ये। Then go to this transparency and decrease the transparency, increase the transparency like this. तो अभी क्या है, ये थोड़ा सा बस लिटिल बिट। Now ये देखिए फ़र्क तो है, ये ट्रांसपेरेंट है बट ये क्या करने वाला है, जो इसके ऊपर हम टेक्स्ट लिखने वाले हैं उसको ये थोड़ा सा फ़ायदा देने वाला है। अब मुझे ये फ़ोटो लगाना है अपना। फ़ोटो कहाँ पर है, लेफ्ट में मैंने अपना एक फ़ोल्डर बना रखा है, उस फोल्डर में जाके मुझे अपना फ़ोटो लेना है। अब मैं आपको सिखा रहा हूँ तो एक नया फ़ोटो ले लेता हूँ, राइट। तो नया फ़ोटो ले लेते हैं एक, और ये वाला ले लेते हैं। So this is the photo I am going to take for this tutorial. थोड़ा इसको हमने बड़ा कर लिया और ये फ़ोटो अब लग रहा है ठीक। वैसे तो इसकी ज़रूरत नहीं है करने के इस तरीके से, बट अब क्लिक करेंगे एडिट इमेज के ऊपर, हमें इस इमेज का बैकग्राउंड हटाना है। तो क्लिक किया हमने बैकग्राउंड रिमूवर, और बैकग्राउंड रिमूवर अपना ऑटोमेटिक काम शुरू कर चुका है, वो काम हो गया है शुरू, राइट। कितनी देर में होगा देखते हैं।
अब यहाँ पर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है यूज़ ऑफ I am. मैं बस टेक्स्ट बदलने वाला हूँ। यहाँ पर मैं लिखने वाला हूँ, यहाँ पर मैं लिखने वाला हूँ learn with Guruji, learn with Guruji. क्या है ना, वीडियो भी बन जाएगा और मार्केटिंग भी हो जाएगी। अच्छा लगा आपको आइडिया, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये एक मैंने ले लिया है यहाँ पे लर्न विद गुरुजी। अब थोड़ा सा ऊपर नहीं ले जाएंगे, चेहरा कवर हो जाएगा। यहाँ से हम जो लाइन की स्पेसिंग है उसे कम कर सकते हैं और यहाँ से हम पॉपिंस की जगह थोड़ा सा बोल्ड वाला पॉपिंस एक्स्ट्रा बोल्ड लेने वाले हैं और उसको भी और बोल्ड करने वाले हैं। तो ये हमने ले लिया फॉन्ट पॉपिंस, इसको थोड़ा सा और बड़ा कर सकते हैं और अच्छा लगने वाला है। तो ये हो चुका है हमारा टेक्स्ट का साइज़ फिक्स, ठीक है। अब फ़र्क इतना है, यहाँ पे हमने लिखा था यूज़ ऑफ I am, यहाँ पे लिखने वाले हैं हम लर्न विद गुरुजी। अब सबसे पहले हम जो ऑरेंज वाली लेयर है पीछे वो बनाने वाले हैं। ऑरेंज वाली लेयर को हम यहाँ पर बनाने वाले हैं। हम, तो इफ़ेक्ट्स में जाएंगे, इफ़ेक्ट्स, टेक्स्ट को टेक्स्ट को सिलेक्ट करके रखना है, इफ़ेक्ट्स पर क्लिक करना है और इफ़ेक्ट्स में जो नंबर वन इफेक्ट है ये आउटलाइन, आउटलाइन नंबर वन नहीं है एक्चुअली नंबर सिक्स पर है। नंबर सिक्स वाले इफेक्ट को चूज़ करना है। नंबर सिक्स वाले इफेक्ट को चूज़ करने के बाद सिल्वर, ये जो सिल्वर कलर है इसे हम ऑरेंज कर सकते थे, बट इस वीडियो में करने वाला हूँ इसको ग्रीन, ओके ग्रीन करने वाला हूँ। तो वहाँ पर हमने ऑरेंज किया था, यहाँ पर ग्रीन है, बस इतना सा फ़र्क समझो, ठीक है। इसको हम बोल्ड करने वाले, देखिए इस तरीके से मैंने इसको पूरा एंड तक कर दिया, पूरा एंड तक थिकनेस। तो अब देख रहे हो आप लर्न विद गुरुजी आ चुका है। अब क्या करने वाले दोस्तों, हम इसको अपने फ़ोटो के पीछे ले जाने वाले हैं, अपने फ़ोटो के पीछे। तो पोजीशन बैकवर्ड, तो ये अपने फ़ोटो के पीछे चला गया, राइट। अब इसको कॉपी पेस्ट करेंगे, जैसे ही कॉपी पेस्ट करेंगे एक बार और ये आगे आ जाएगा। अभी आ जाएगा, आ जाएगा। तो अब हम बनाएंगे ये नीला वाला, ये जो नीला वाला दिख रहा है ये वाली लेयर बनाने वाले हैं। नीले वाली लेयर बनाने के लिए हमें क्या करना है, इफेक्ट्स पर जाना है और ये स्प्लाइस, पाँचवें नंबर का जो टेक्स्ट इफेक्ट है फिफ्थ पोजीशन पर जो है इस स्प्लाइस को यूज़ करना है। और स्प्लाइस को यूज़ करने के बाद और जो नीला कलर है उसको चूज़ करने के लिए इफेक्ट्स पर जाना है और ये जो ग्रे कलर की जगह पर हमें नीला कलर चूज़ करना था, बट मैं इस समय कुछ और नया करने वाला हूँ। तो नया कलर हमने चूज़ करना है तो ये वाला कर लेते हैं, aqua blue. Aqua blue choose कर लिया है। इफेक्ट्स में जाके जो ऑफसेट है, ऑफसेट को ज़ीरो करने वाले हैं और इसको थोड़ा सा कम कर सकते हैं इस तरीके से। चलो इसको ऐसे बोल्ड भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो ठीक है, इसको इस तरीके से रख लेते हैं। तो ये टेक्स्ट आ चुका है। अब इसे भी हमें पीछे भेजना है, इस लेयर को भी हमें पीछे भेजना है। तो पोजीशन पे क्लिक किया, बैकवर्ड, ये भी पीछे चला गया है। अब देखो आप, तो एक्चुअली ये दो लेयर हैं, एक हरी वाली है और एक ब्लू वाली है।
राइट। वैसे इसके बिना भी चल सकता था काम, बट मैंने जो पिछले वाले में किया था मैं डिट्टो आपको समझा रहा हूँ, कुछ ना कुछ आपको सीखने वाले हो। फिर से इस पर क्लिक करना है, टेक्स्ट के ऊपर कॉपी पेस्ट करना है। जैसे ही कॉपी पेस्ट करेंगे फिर से फोटो के ऊपर आ जाएगा। अब इफेक्ट्स में जाना है और चूज़ करना है हॉलो, हॉलो चूज़ कर दिया। अब जैसे ही हमने हॉलो चूज़ किया तो आपने देखा कि मैं दिखने लगा हूँ टेक्स्ट में से, लर्न विद गुरुजी। अब ये वाइट है, ये ब्लैक है, इतना ही फ़र्क है। इसको भी हम वाइट कर सकते हैं, बट इसको हम वाइट कर देंगे तो क्या प्रॉब्लम होगी कि टी शर्ट भी वाइट है और जो कलर है वो भी वाइट है, तो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। इसको कलर को हम थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, इसको ब्लू भी कर सकते हैं, अच्छा लग रहा है। इसको हम रेड भी कर सकते हैं। कोई भी कलर करके देख लो, जो सबसे अच्छा लग रहा हो वो आप चूज़ कर लेना, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें जो पिंक है वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ठीक है, बाकी तो अपनी चॉइस है। ग्रे भी अच्छा लग रहा है, पिंक भी अच्छा लग रहा है, तो ये पिंक है। तो दोस्तों ये Thumbnail आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ओके, वीडियो आपके लिए हिंदी में बनाया, ज़्यादा से ज़्यादा लोग सीखें। तो इसमें मैं पूरा दिख रहा हूँ, इसके पीछे दो लेयर हैं और इसके आगे एक लेयर है। बट मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि एक जो लेयर है बीच वाली, उसको हम अगर हटा भी दें तो भी कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ नहीं रहा है। मतलब जब मैंने बनाया था तो हो गया था, देखिए ये इस तरीके का इफेक्ट आ रहा है, तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है। इससे ब्लू आ रहा था तो इसको हम ब्लू यहाँ से एक्वा ब्लू कर सकते हैं, तो दो लेयर में ही काम चल जाएगा हमारा, ठीक है। अरे एक मिनट, तुम यहीं रहो भाई बॉक्स। तो दो लेयर में हमारा काम चल जाएगा, बट इस लेयर को लाने से कुछ फ़र्क पड़ रहा है, एक बार देख लेते हैं। कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो ये बीच वाली लेयर को हटा देते हैं। बट हाँ, आपको आइडिया मिल गया, सीखने को मिल गया। तो ये है, इसको थोड़ा ऊपर नीचे भी कर सकते हो। मैजिक देखो, ये देखो, मतलब मैं मैजिक भी दिखा सकता हूँ कि हरा कलर है और ये है और ब्लू है, पिंक है, बट जब मैं फ़ोटो के ऊपर ला रहा हूँ तो जादू हो रही है, हरा कलर गायब हो जा रहा है। ये बहुत बड़ा मैजिक है, ठीक है। सो इट्स अ मैजिक, जो मैजिक हो रहा है, देख रहे हो आप। फोटो के ऊपर ला रहा हूँ तो ग्रीन कलर नहीं दिख रहा है, वो गायब हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये मैजिक हो गया। तो ये था पूरा आपको दिखाया Thumbnail. तो I hope आपको सीखने को मिला होगा, समझ में आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताना। और लाइक अब अगर आप चाहते हो कि कैनवा का जो पूरा कोर्स है आप सीखो, तो भैया उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैनवा का सिंपल सा कोर्स है कैनवा मास्टरी, जहाँ पर मेरा रियल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया जाता है। कैनवा मास्टरी ये है Canva mastery course. Career building school में जाके आप इस कैनवा Mastery Course को खरीद सकते हैं और अपनी लाइफ जो है सेट कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video. को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।